यहाँ पे मिल जाएगा। आप यहाँ से कोड कॉपी करके अपने कोड में डाल सकते हो, यूज कर सकते हो, या कोड को देख के अपना एक कोड बना सकते हो। तो यहाँ पर जैसे आपको सर्च करना है, आपको जो भी जैसा भी कोड चाहिए, जिस भी टॉपिक से रिलेटेड, github को जीरो
चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है।
github को जीरो से लेकर एडवांस तक पर जानेंगे कैसे इसको यूज करना है, कैसे क्रिएट करना है अकाउंट, एवरी एंड इस थिंग, ठीक है। आपको गूगल पर जाना है और सर्च करना है github। यहाँ पर देख सकते हो लिंक पहला गया, इस पर क्लिक करो। यहाँ पर देखो साइन इन साइन अप, अगर आपका अकाउंट है तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप साइन इन पे क्लिक करोगे। अगर अकाउंट नहीं है तो साइन अप पे क्लिक करोगे। जैसे ही साइन अप पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको जीमेल डालना होगा। यहाँ पे आपको जीमेल डालना है अपना। आप यहाँ पे जीमेल डालोगे, कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, कुछ इमेज आएगा सेलेक्ट करने के लिए, जैसे कि ट्रैफिक लाइट का होगा इमेज सेलेक्ट करने के लिए आएगा, जैसे सिमिलर इमेज हो गया उसको सेलेक्ट करने के लिए आएगा। आप सेलेक्ट करो, आप आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। मेरा अकाउंट ऑलरेडी है बना हुआ, तो मैं आप लोग के पास लॉगिन करके आता हूँ। देख सकते हो मैं अकाउंट लॉगिन करके आ चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि यह पेज आप जैसे अकाउंट लॉगिन करते हो यह पेज नहीं खुलता है। इस पेज को खोलने के लिए आपको एक्सप्लोर पर क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। एक्सप्लोर के पे क्लिक करोगे तो यह पेज खुलेगा। इस पर क्या है कि आपको एक्सप्लोर पे क्लिक करते हो तो आपको ट्रेंडिंग टॉपिक्स, टॉपिक वाइज भी आप सर्च कर सकते हो। जैसे यहाँ पर देख सकते हो रिएक्ट है, जावास्क्रिप्ट है, सी एस एस है, पाइथन है, गो है, एच टी एम एल है। ऐसा आप एच टी एम एल पे क्लिक करता हूँ मैं, ठीक है। जैसे आप एच टी एम एल पे क्लिक करते हो तो एच टी एम एल से रिलेटेड हर एक रिपोजिटरी आ जाएगा। जैसे कि आप जिसने भी कोड किया होगा, चाहे वो ऐप्स का हो, कोई विजुअलाइजर बनाया हो या वेब का कोई कोड हो, एनीथिंग कहीं भी कोड हो, उसमें अगर एक H T M L topic related है या एच टी एम एल का कोड डाला उस टॉपिक में है तो सारा का सारा रिपोजिटरी शो करने लगेगा एच टी एम एल जैसे ही क्लिक करूँगा मैं। जैसे देख सकते हो ऐसा नहीं कि सिर्फ एच टी एम एल का ही दिखा रहा है, आप देख सकते हो जावास्क्रिप्ट टेस्टिंग हर एक चीज़ है, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हो एच टी एम एल है। तो आज जैसे आप एच टी एम एल सर्च करते हो तो एच टी एम एल वहाँ पर हर एक रिपोजिटरी में दिखाएगा जो जिसने एच टी एम एल का कोड अपने आप कह सकते हो रिपोजिटरी में डाल रखा है, ठीक है। अगर आप जावा पर क्लिक करते तो जिसके जिसके जिस जिसने जिस जिसने रिपोजिटरी में जावा का कोड डाल रखा है उसका आपका जावा का कोड शो करने लगता है उससे रिलेटेड। अब ज़रूरी नहीं है कि आप, आप जैसे कि ट्रेंडिंग टॉपिक अभी देख सकते हो कौन सा ट्रेंडिंग चल रहा है, यहाँ पर देख सकते हो विजुअल चैट जीपीटी, चैट जीपीटी तो अपना ट्रेंडिंग में है ही, तो उससे रिलेटेड टॉपिक्स हैं, ठीक है। बहुत सारा ट्रेंडिंग टॉपिक है, आप अगर बिगिनर्स हो तो आप एक एक को क्लिक करके देख सकते हो कि हाँ कैसे कोड किया हुआ है समथिंग। अगर आप ऑलरेडी अगर जानते हो कि आपको कोडिंग थोड़ा बहुत आता है तो आप रिलेटेड टॉपिक सर्च करोगे। यहाँ पे जैसे ट्रेंडिंग टॉपिक सर्च होता है, यहाँ पे टॉपिक्स हो गया, टॉपिक पे क्लिक करोगे, आपको टॉपिक सेलेक्ट करो, आपको उससे रिलेटेड आ जाएगा, कोर्स आ जाएगा, ठीक है।
एक्सप्लोर पर क्लिक करोगे तो होल आ जाएगा। एक तरह का समझो तो इंस्टाग्राम फेसबुक जैसे होम पेज होता है वैसे ही इसका होम पेज है। ओके, स्क्रॉल करके देख सकते हो होम पेज है। ओके, कलेक्शंस, ठीक है, ऐसे कलेक्शन क्लिक करते हैं यहाँ पर आ जाता है कि आपको how to choose your first open source project, clean code, मतलब इंस्ट्रक्शंस टाइप का है, जैसे कि ऑलरेडी बन रखा है। इवेंट्स, इसने एक भी इवेंट्स करवाया नहीं है, नहीं है, ठीक है। गिटहब स्पॉन्सर्स, तो यहाँ पर उसके बाद यहाँ पे एक्सप्लोर पे मैंने क्लिक किया था तो ये आया। अब यहाँ पे कहोगे आप मार, जैसे कि आप गिटहब का एक और बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। आप यहाँ पे कोड एडिटर की तरह भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो, आपको विजुअल स्टूडियो डाउनलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप गिटहब को ही विजुअल स्टूडियो, यहाँ पर आप विजुअल स्टूडियो को यूज़ कर सकते हो गिटहब में ही, आपके उसके लिए आपको डाउनलोड करने की उसको ज़रूरत नहीं है। बस यहाँ पे मार्केट प्लेस पे क्लिक करो, देख सकते हो। ओके सॉरी, ये मार्केट प्लेस नहीं, कोड स्पेस, मार्केट प्लेस पे आते हैं हम लोग। यहाँ पर कोड स्पेस पे क्लिक करो और देख सकते हो यहाँ पर आ गया ब्लैंक पेज सेलेक्ट। यहाँ पे ब्लैंक पेज पे यहाँ पे यूज़ दिस टेम्पलेट पे क्लिक करो, विजुअल स्टूडियो आपको खुल जाएगा। यहाँ पे कोड करके देख सकते हो, अगर आपको लगता है कि मे बी यूजेबल है कि नहीं या रियली वर्क करता है कि नहीं, तो आप एक बार इसको यूज़ करके आप देख सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे सी का लिख के कोड बताता हूँ आपको। ओके, यहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन कोई मैटर नहीं करता। आप यहाँ पे क्लिक करो। ओके, यहाँ पे मैं लिखता हूँ फर्स्ट डॉट सी। ओके, इसे मैं क्लिक करूँगा, सी का एक फाइल बन गया। जैसे यहाँ पर सी बन गया, मैं यहाँ पे लिखूँगा हो गया इंट मेन। ओके, यहाँ पे आप लिखो print F, sorry print F hello world, जैसे हम लोग का पहला रहता है, सॉरी हेलो वर्ल्ड, पहला जो हम लोग का प्रोग्रामिंग में पहला ही होता है, इसको आप बोल सकते हो। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिटर्न, हम लोग को सिखाया जाता है पहला प्रिंट करना हेलो वर्ल्ड, हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जो भी आप सीखना शुरू करते हो। ओके, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, अब रन करके देखते हैं। ओके, तो इसके लिए कह रहा है कि do you want to install recommended extension for C, of course install आप कर लो। ठीक है, तो इंस्टॉलेशन में थोड़ा सा वक्त लगेगा, इंस्टॉल हो जाएगा। ओके, देख सकते हो आप यहाँ पे इंस्टॉल हो गया। कट करो। अब यहाँ पर देखो ये जो आपको थ्री लाइन दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करो। अब इस रन पे क्लिक करो, स्टार्ट डिबगिंग यहाँ पे क्लिक करो।
आप देख सकते हो C C plus plus G C C build debug active file, यहाँ पे है नाइन डिबग एक्टिव फाइल्स, ठीक है। तो आप ऊपर वाले पे क्लिक करो, पहला जो लिखा हुआ है सी और C plus plus G C C build and debug active file, okay. यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे आपका फ़ाइल डिबग हो जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हो डिबगिंग होने के बाद क्या टर्मिनल में आपका शो करेगा हेलो वर्ल्ड। यहाँ पे देख सकते हो टर्मिनल में शो कर रहा है हेलो वर्ल्ड, यहाँ पर आपका हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो आप इसका यूज करके आप कोई भी लैंग्वेज के पर यहाँ पर कोडिंग कर सकते हो। आपके इसके लिए विजुअल स्टूडियो डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आकर यूज़ कर सकते हो आप, ठीक है। इसका बहुत सारा यूज़ है, मैंने जस्ट बताया आपको कि हाँ आप कैसे यूज़ कर सकते हो, लाइट मान के चलो, ठीक है। इसका बहुत सारा यूज़ है, इसकी मैं यूज़ करके और बताता हूँ आपको। इसको कट करो, मार्केट प्लेस पे चलते हैं, ओके। मार्केट प्लेस पे देख सकते हो आप, यहाँ पे बहुत सारा आपको ओपन सोर्स एप्लीकेशंस अवेलेबल है, बहुत सारा ऐप्स है, बहुत सारा ओपन सोर्स अवेलेबल है, ठीक है। ओके, यहाँ पर आप जैसे कि कोड स्पेस हम लोगों ने देख लिया, इशू जैसे ऑल ऑफ github पे सर्च करोगे, देख सकते हो यहाँ पे सर्च करने के लिए आ गया है 384 मिलियन रिपोजिटरीज है भाई, देख सकते हो 384 मिलियन काफ़ी होता है। यहाँ पे आप सर्च करो, कोई भी टॉपिक से रिलेटेड है, कुछ भी सर्च करो आप यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि मैं सेम ही सर्च करता हूँ जो मैंने पहले सर्च किया था, ओके, विजुअलाइजर सेम आ गया, देख सकते हो आप। तो आप कोई भी टॉपिक का आपको अगर कोड चाहिए या कोई भी रिलेट कोड, कोई भी टॉपिक से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है, आप पे सर्च करो, आपका कोड मिल जाएगा ना भाई, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको कोड मिल जाएगा। Okay, if you have any question please comment. Okay, अगर वीडियो अच्छा लगा तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, अगर अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना नहीं किए हो तो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।